राजस्थान में फरवरी में गुर्जर आरक्षण की अधिसूचना जारी होने के बावजूद भी अभ्यर्थियों को सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही है। प्रक्रियाधीन भर्तियों को लेकर सरकार लगातार और गुर्जरों के बीच वार्ता हो रही है, बावजूद इसके अब तक कोई समाधान नहीं निकला। अब तक केवल दो प्रक्रियाधीन भर्तियों में ही आरक्षण का लाभ मिला है। बाकी इक्कीस भर्तियों के लाखों अभ्यर्थियों के भविष्य पर तलवार लटकी हुई है। ये देखिए रिपोर्ट।
गुर्जर समेत पांच जातियों को पांच फीसदी आरक्षण मिलने के बावजूद भी हजारों अभ्यर्थियों को सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही है। वजह यह है कि कई भर्तियों को सरकार ने प्रक्रियाधीन नहीं माना, तो कई भर्तियों को प्रक्रियाधीन माने जाने के बाद भी अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। हालात तो ये हो चले हैं कि अभ्यर्थी मंत्रियों और प्रशासनिक अधिकारियों के दफ्तरों के चक्कर काट रहे हैं, जबकि प्रक्रियाधीन भर्तियों के लिए कार्मिक विभाग ने पोस्टिंग के आदेश जारी कर दिए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी लगातार देरी हो रही है। प्रयोगशाला सहायक पंचायती राज एल डी सी भर्ती दो हज़ार तेरह, प्रयोगशाला सहायक भर्ती, पशुधन सहायक भर्ती, द्वितीय श्रेणी भर्ती परीक्षा दो हज़ार अठारह, व्याख्यादाता भर्ती दो हज़ार अठारह, पशुधन परीक्षा, कृषि पर्यवेक्षण, प्रधानाध्यापक भर्ती परीक्षा, राजस्थान पुलिस भर्ती, आर जे एस भर्ती परीक्षा दो हज़ार अठारह, ए ई एन भर्ती परीक्षा।
तो सरकार से हमारी मंशा है कि इस भर्ती से वित्तीय स्वीकृति मिल चुकी है और पद सैंक्शन भी हो चुके हैं, शेडो पोस्ट क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। तो हम जल्दी से जल्दी इन पंद्रह सौ छप्पन पदों पे नियुक्ति चाहते हैं।
सबसे बड़ी बात यह है कि रिट भर्ती को शिक्षा विभाग ने प्रक्रियाधीन भर्ती ही नहीं माना, जिससे करीब आठ लाख अभ्यर्थी प्रभावित हो रहे हैं। यह भर्ती चौवन हजार पदों के लिए निकाली गई थी। अभ्यर्थियों का कहना है कि इस भर्ती में अभी भी रिसफल की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन इसके बावजूद भी इस भर्ती को प्रक्रियाधीन नहीं माना जा रहा। अभ्यर्थियों की मांग है कि जल्द से जल्द सरकार इस भर्ती को प्रक्रियाधीन भर्ती में शामिल करे, ताकि गुर्जर अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ मिल सके।
अभी लेवल फर्स्ट की तेरह फरवरी को जो समझौता हुआ था, तेरह फरवरी के बाद लेवल टू की वेटिंग, रिसफल, नियुक्तियां सब बाद में हुई हैं और लेवल फर्स्ट का तेरह फरवरी के ऑर्डर हुए हैं, नियुक्ति उनके बाद में हुई है और अभी वेटिंग और रिसफल जारी है और पैंतीस सौ से अधिक वेटिंग की संभावना है।
ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या इन अभ्यर्थियों को इंसाफ मिल पाएगा या इनके भविष्य पर तलवार लटकी रहेगी। आशीष चौहान, Zee Media, जयपुर।